नमस्कार। वस्तुतः सबसे पहले मैं एक मुक्तक नज़र कर रहा हूँ, जो मेरी अपनी पहचान, मेरी अपनी आइडेंटिफिकेशन से मुतल्लिक है। ये तय है कि कोई बचपन से बैरागी नहीं होता। ये तय है कि कोई बचपन से बैरागी नहीं होता और बराए शौक कोई शख्स गृह त्यागी नहीं होता। हकीकत में परिस्थितियाँ बना देती हैं विद्रोही, जन्म से या कि फितरत से कोई बागी नहीं होता। बहुत पहले अपनी पहचान के तौर पे ये चार पंक्तियाँ कभी लिखी थीं और इससे आगे बढ़कर एक नज़्म कह लीजिएगा, नज़्म का एक प्रारूप बना इसी ज़मीन से नज़र करना चाहूँगा। एक अलग तरह की ज़ुबान मैंने अपनाने की कोशिश की है, जो न पूरी तरह से उर्दू है, न पूरी तरह से हिंदी है, बल्कि अगर कहूँ कि वो खालिश हिंदुस्तानी ज़बान है तो कोई अत्युक्ति नहीं होगी। और उसी ज़बान में कुछ लिखने की कोशिश इसी ज़मीन से की थी। चाहा था मैं भी चुनूं सुमन उपवन उपवन, चाहा था मैं भी चुनूं सुमन उपवन उपवन, हो शब्द शब्द में गंध शोख कचनारों की, और इस तरह अलौकिक एक गीतमाला लेकर बढ़कर अगुवाई करूँ बसंत बहारों की। लेकिन ये सारे स्वप्न झर गए बचपन में, लेकिन ये सारे स्वप्न झर गए बचपन में, बेमौसम गुन लग गया बसंती डाली में। मैं भावुक निपट अबोध न इतना जान सका, थे छिपे हुए कुछ हरे सांप हरियाली में। जब टूट गया अरमान भरा सुकुमार हृदय, तब से मेरी नज़मों के तेवर हैं बागी, तब से मेरे गीतों का स्वर विद्रोही है। एक और बंद इसी नज़्म का। मैंने पाया था स्नेह सिक्त संपूर्ण हृदय, मैंने पाया था स्नेह सिक्त संपूर्ण हृदय, पीड़ा पलती थी जिसकी कातर आहों में, और आँखों में निश्चल प्रेम दया ममता करुणा, कवि सुलभ सहज सद्भाव भरा था चाहों में। लेकिन पग पग पर था रूखा यथार्थ, लेकिन पग पग पर था रूखा यथार्थ, फैलाए निर्मम मकड़ जाल बाधाओं का, और ठोकर खाकर कमनीय कल्पना शेर उठी, क्रम टूट गया जब सरस सुकोमल भावों का, जब टूट गया अरमान भरा सुकुमार हृदय, तब से मेरी नज़मों के तेवर हैं बागी, तब से मेरे गीतों का स्वर विद्रोही है। चार पंक्तियाँ और निवेदन कर रहा हूँ। मेरे अशआर में उभरे हुए विद्रोह के स्वर, मेरे अशआर में उभरे हुए विद्रोह के स्वर यकीनन आदि विद्रोही कबीरा से जुड़े हैं। मेरी मान्यता है कबीर पहले विद्रोही थे, अदब में भी और अध्यात्म में भी।
मेरे अशआर में उभरे हुए विद्रोह के स्वर यकीनन आदि विद्रोही कबीरा से जुड़े हैं, मगर मैं वृंद की पावन विरासत का धनी हूँ। मेरी संवेदना के तार मीरा से जुड़े हैं, मेरी संवेदना के तार मीरा से जुड़े हैं। और चार पंक्तियाँ कि समंदर के हृदय का राज तो गहराइयाँ देंगी। समंदर के हृदय का राज तो गहराइयाँ देंगी और जवां मधुमास का वैभव बता अमराइयाँ देंगी कि खजूरों की तरह बढ़ते चले जाने से क्या हासिल कि कामत की बुलंदी का पता परछाइयाँ देंगी, कि कामत की बुलंदी का पता परछाइयाँ देंगी। एक कथा और पेश खिदमत है कि दो घड़ी भी जिए तो निडर बन के जी, दो घड़ी भी जिए तो निडर बन के जी, और आदमीयत का लखते जिगर बन के जी, कि पीढ़ियों के लिए प्रेरणा बन सके, मानवीय सभ्यता का शिखर बन के जी, पीढ़ियों के लिए प्रेरणा बन सके, मानवीय सभ्यता का शिखर बन के जी। एक मुकम्मल गज़ल जो मेरी अपने परिचय से मुतल्लिक है, नज़र करना चाहूँगा। मतला पेश खिदमत है, मैं किसी की हाजिरी हरगिज़ बजा लाता नहीं। मैं किसी की हाजिरी हरगिज़ बजा लाता नहीं और इसलिए कटु सत्य कहने से भी घबराता नहीं। मैं किसी की हाजिरी हरगिज़ बजा लाता नहीं और इसलिए कटु सत्य कहने से भी घबराता नहीं कि जात से हूँ आदमी, इंसानियत मेरा धर्म, ये कुल जमा परिचय। जात से हूँ आदमी, इंसानियत मेरा धर्म, इसलिए मैं मजहबी उन्माद फैलाता नहीं, मैं किसी की हाजिरी हरगिज़ बजा लाता नहीं। और ना किसी मठ का मुगन्नी, ना किसी दर का मुरीद, ना किसी मठ का मुगन्नी, ना किसी दर का मुरीद, कोई मस्जिद या कि मंदिर मेरा अंदाता नहीं, मैं किसी की हाजिरी हरगिज़ बजा लाता नहीं कि मेरी खातिर उसका दर्जा देवता से कम नहीं। बतौर ख़ास ये शेर पेश खिदमत है कि मेरी खातिर उसका दर्जा देवता से कम नहीं, जो किसी की भावना को ठेस पहुंचाता नहीं। और बख्श दे मौला मेरे, तुझसे निहा कुछ भी नहीं। बख्श दे मौला मेरे, तुझसे निहा कुछ भी नहीं, कि हर किसी दर पे तुम्हें दामन भी फैलाता नहीं। बख्श दे मौला मेरे, तुझसे निहा कुछ भी नहीं, कि हर किसी दर पे तुम्हें दामन भी फैलाता नहीं, कि ना तो सजदों का सलीका, ना इबादत का शऊर। ना तो सजदों का सलीका, ना इबादत का शऊर, वो सवाली हूँ कि जिसको मांगना आता नहीं। मैं किसी की हाजिरी हरगिज़ बजा लाता नहीं और इसलिए कटु सत्य कहने से भी घबराता नहीं।
और एक गज़ल लगभग ऐसी ही ज़मीन से, आपने अब तक पढ़ी तो होंगी बहुतेरी गज़ल। आपने अब तक पढ़ी तो होंगी बहुतेरी गज़ल, किंतु सबसे अलहदा है मोहतरिम मेरी गज़ल। आपने अब तक पढ़ी तो होंगी बहुतेरी गज़ल, किंतु सबसे अलहदा है मोहतरिम मेरी गज़ल। और मातहत बनकर गुजर करने से मर जाना भला। मातहत बनकर गुजर करने से मर जाना भला, हो नहीं सकती किसी की भी कभी चेरी गज़ल। हो नहीं सकती किसी की भी कभी चेरी गज़ल। और आशिको माशूक की तर्ज़े बयानी ही नहीं। आशिको माशूक की तर्ज़े बयानी ही नहीं, वक्त पर साबित हुई है राज रणभेरी गज़ल। आपने अब तक पढ़ी तो होंगी बहुत तेरी गज़ल, किंतु सबसे अलहदा है मोहतरिम मेरी गज़ल। कि सरज़मीन हिंद के जर्रे जवानी पा गए। सरज़मीन हिंद के जर्रे जवानी पा गए। मीर या गालिब ने जब जब चाव से टेरी गज़ल, मीर या गालिब ने जब जब चाव से टेरी गज़ल, और चाहने वालों ने बख्शी है हयात जाविदा। चाहने वालों ने बख्शी है हयात जाविदा कि हो नहीं सकती कभी भी राख की ढेरी गज़ल, हो नहीं सकती कभी भी राख की ढेरी गज़ल। और ना तो खारिज कर सका, ना दे सका इसलाह भी, ऐसी स्थितियाँ भी पेश आती हैं। ना तो खारिज कर सका, ना दे सका इसलाह भी, उसने मुझको भी सुना दी हूबहू मेरी गज़ल। ना तो खारिज कर सका, ना दे सका इसलाह भी, उसने मुझको ही सुना दी हूबहू मेरी गज़ल। और ये वो दरिया है जहाँ हिंदी भी है, उर्दू भी है। अक्सर हिंदी गज़ल और उर्दू गज़ल को लेकर बहुत अलग तरह की चर्चाएँ होती हैं, बहस होती हैं। मेरा एक शेर इस जाविये से पेश खिदमत है। ये वो दरिया है जहाँ उर्दू भी है, हिंदी भी है, तो भला फिर किस लिए तेरी गज़ल मेरी गज़ल, तो भला फिर किस लिए तेरी गज़ल मेरी गज़ल। और गज़ल के साथ मेरा जो रिश्ता है, मेरा जो ताल्लुक़ है, उससे जुड़ा हुआ एक निस्बती शेर ख़ासतौर पे समाअत फरमाएँ। माँ अगर हिंदी है तो उर्दू सगी मौसी मेरी, माँ अगर हिंदी है तो उर्दू सगी मौसी मेरी, और इस ताल्लुक़ से हुई Rajesh मौसेरी गज़ल। आपने अब तक पढ़ी तो होंगी बहुत तेरी गज़ल, किंतु सबसे अलहदा है मोहतरिम मेरी गज़ल। एक बड़ी बहर की गज़ल, मतला कुछ इस तरह से हुआ।
अमीरों से शुरू होकर फ़कीरों तक चला आया। उर्दू अदब का ये सिलसिला, जिसकी शुरुआत हम अमीर खुसरो से मानते हैं, एक संकेत, एक इशारा, अमीरों से शुरू होकर फ़कीरों तक चला आया, अदब का सिलसिला हमसे दबीरों तक चला आया। और विरासत में मिला मुझको सलीका साफ़ गोई का, विरासत में मिला मुझको सलीका साफ़ गोई का, वही अंदाज अब मेरे ज़हीरों तक चला आया, वही अंदाज अब मेरे ज़हीरों तक चला आया। और भले त्रेता में ये रीतें फ़कत रघुवंशियों तक थी, रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर बचन न जाई, ये मानस की अमर उक्ति कि भले त्रेता में ये रीतें फ़कत रघुवंशियों तक थी, मगर द्वापर में वो जौहर अहीरों तक चला आया, अमीरों से शुरू होकर फ़कीरों तक चला आया, अदब का सिलसिला हमसे दबीरों तक चला आया। और अनल हक का अमर उद्घोष, अहम ब्रह्मास्मि, मैं ही ब्रह्म हूँ, अनल हक का अमर उद्घोष जो मंसूर से चलकर सुनो साधो ये अफसाना कबीरों तक चला आया, सुनो साधो ये अफसाना कबीरों तक चला आया। और हम उस पागल जहाजी का सदा उपकार मानेंगे, फिर वो चाहे कोलंबस हो या वास्को डिगामा। हम उस पागल जहाजी का सदा उपकार मानेंगे जो पहली मर्तबा सूने जजीरों तक चला आया, जो पहली मर्तबा सूने जजीरों तक चला आया। और मोहब्बत का जुनू मजनू मही वालों के किस्सों से, मोहब्बत का जुनू मजनू मही वालों के किस्सों से न जाने कितने रांझों और हीरों तक चला आया, न जाने कितने रांझों और हीरों तक चला आया। और अजब है ए मेरे मालिक, तेरे अवतार का फन भी। हमारे यहाँ जो अवतारवाद की अवधारणा है, उसमें भगवान विष्णु के जो विभिन्न अवतार हैं, उनमें उनका एक विराट रूप भी समाहित है, तो दूसरी तरफ़ वामन अवतार भी। विराट और वामन के बीच एक समूची रेंज आती है और उसी रेंज को व्याख्यायित करते हुए ये शेर कहने की कोशिश की है। अजब है ए मेरे मालिक, तेरे अवतार का फन भी। अजब है ए मेरे मालिक, तेरे अवतार का फन भी। चतुर्भुज रूप वामन से कसीरों तक चला आया, अमीरों से शुरू होकर फकीरों तक चला आया, अदब का सिलसिला हमसे दबीरों तक चला आया। एक और गज़ल समाप्त फरमाएँ। मतला कुछ इस तरह से, घरों की खस्ता हाली का पता देते हैं दरवाजे, घरों की खस्ता हाली का पता देते हैं दरवाजे, और छिपाओ लाख लेकिन सब बता देते हैं दरवाजे। घरों की खस्ता हाली का पता देते हैं दरवाजे, और छिपाओ लाख लेकिन सब बता देते हैं दरवाजे।
और ख़जानों की तलाशी में खंगाली खाक दुनिया की। ख़जानों की तलाशी में खंगाली खाक दुनिया की, मगर असली मोहब्बत की मता देते हैं दरवाजे। मगर असली मोहब्बत की मता देते हैं दरवाजे। और भले कितनी भी रंजिश हो, एक नसीहत। भले कितनी भी रंजिश हो, न लांघो देहरी घर की। भले कितनी भी रंजिश हो, न लांघो देहरी घर की, कदीमी आबरू का वास्ता देते हैं दरवाजे। और चली आई मेरे घर तक, न जाने हसरतें कितनी। चली आई मेरे घर तक, न जाने हसरतें कितनी, हज़ारों ख्वाहिशों को रास्ता देते हैं दरवाजे। और ये शायर का मकान इसके दफीने और ही होंगे। चंद तस्वीर बुतां, चंद हसीनों के खतूत, बाद मरने के मेरे घर से ये सामान निकला। कुछ इसी अंदाज से जुड़ता हुआ ये शेर समाप्त फरमाएँ। है शायर का मकान, इसके दफीने और ही होंगे कि शोहरत और दौलत को दता देते हैं दरवाजे। और मुनासिब मशविरा ये है, संभल कर खटखटाना तुम। मुनासिब मशविरा ये है, संभल कर खटखटाना तुम। मकीनों के इरादों को जता देते हैं दरवाजे। घरों की खस्ता हाली का पता देते हैं दरवाजे और छिपाओ लाख लेकिन सब बता देते हैं दरवाजे। बहुत पहले जब मैंने कर्मचारी आंदोलन में बहुत सक्रिय हिस्सेदारी निभाई थी, उन्हीं दिनों हमारे ट्रेड यूनियन मूवमेंट में एक नारा बड़ा उछाला जाता रहा, अभी भी वो नारा प्रचलित है। बड़े जोश व खरोश के साथ हमारे कर्मचारी मजदूर उसको दोहराते हैं। उसी नारे से मैंने इस गज़ल का मतला लिया है। बेशक हम भी चाहेंगे कि वाजिब मांगें पूरी हो। बेशक हम भी चाहेंगे कि वाजिब मांगें पूरी हो, लेकिन ये क्या बात हुई कि चाहे जो मजबूरी हो। बेशक हम भी चाहेंगे कि वाजिब मांगें पूरी हो, लेकिन ये क्या बात हुई कि चाहे जो मजबूरी हो। और असली हैं रूहानी रिश्ते, अष्टावक्र बताते हैं। असली हैं रूहानी रिश्ते, अष्टावक्र बताते हैं, और चमड़ी में क्या तो रखा है, काली हो या भूरी हो। और मिलना तो मन का होता है, मिलना तो मन का होता है, तन तो सिर्फ़ बहाना है, और ऐसा मिलना भी क्या मिलना, जो मिलना दस्तूरी हो। ऐसा मिलना भी क्या मिलना, जो मिलना दस्तूरी हो। और बहनों की रक्षा करना तो भाई पर है फ़र्ज़ सदा। बहनों की रक्षा करना तो भाई पर है फ़र्ज़ सदा, वो फिर सीता सावित्री हो, नज़मा हो या नूरी हो, बेशक हम भी चाहेंगे कि वाजिब मांगे पूरी हो। और ये मेरी अनमोल विरासत, इसे न कायरता समझें।
ये मेरी अनमोल विरासत, इसे न कायरता समझें, तब तक नहीं आक्रमण करते जब तक नहीं ज़रूरी हो। ये मेरी अनमोल विरासत, इसे न कायरता समझें, तब तक नहीं आक्रमण करते जब तक नहीं ज़रूरी हो। कि और नहीं अभिलाषा कोई, और नहीं अभिलाषा कोई, मालिक बस इतना कर दे, हर सुबह चंपा सी उजली, हर संध्या सिंदूरी हो। बेशक हम भी चाहेंगे कि वाजिब मांगे पूरी हो, लेकिन ये क्या बात हुई कि चाहे जो मजबूरी हो। अभी चौदह नवंबर बाल दिवस दो दिन पहले गुजरा है। ऐसे ही किसी ओकेजन पर ये गज़ल कही गई। हमारे मुल्क में मासूमियत खोते हुए बच्चे, अक्सर जब कोई बड़ा नेता किसी बड़े मंच से भाषण देने के लिए खड़ा होता है तो एक बड़ा कॉमन सा जुमला दोहराया जाता है, बच्चे इस देश का भविष्य हैं। लेकिन काश कोई पलट कर उनसे ये पूछे कि इस भविष्य का वर्तमान क्या है तो मैं समझता हूँ कि वो निरुत्तर हो जाते हैं। हमारे मुल्क के मासूमियत खोते हुए बच्चे, लड़कपन में बुज़ुर्गों की तरह होते हुए बच्चे, हमारे मुल्क में मासूमियत खोते हुए बच्चे, लड़कपन में बुज़ुर्गों की तरह होते हुए बच्चे, और उदय होते हुए भारत की शाइनिंग पे धब्बा हैं। उदय होते हुए भारत की शाइनिंग पे धब्बा है, अभावों की सड़क पर गिट्टियाँ ढोते हुए बच्चे। जो दावा फील गुड का कर रहे थे, बहुत पहले बहुत पहले, आज के दो दशक पहले, जो दावा फील गुड का कर रहे थे, उनको दिखलाओ गली कूचों में रोटी के लिए रोते हुए बच्चे। और कहीं से भी किसी उम्मीद के वारिस नहीं लगते। कहीं से भी किसी उम्मीद के वारिस नहीं लगते। घरौंदों की बगल में बेबसी बोते हुए बच्चे, कहीं से भी किसी उम्मीद के वारिस नहीं लगते। घरौंदों की बगल में बेबसी बोते हुए बच्चे, और मुझे मालूम है आपस में क्या बतिया रहे होंगे। मुझे मालूम है आपस में क्या बतिया रहे होंगे किसी ढाबे पे जूठी प्यालियाँ धोते हुए बच्चे। और ये शेर बतौर खास समाप्त फरमाएँ कि वतन के रहबरों से एक दिन इंसाफ मांगेंगे। वतन के रहबरों से एक दिन इंसाफ मांगेंगे, ये जूठी पत्तलें चुनकर जमा होते हुए बच्चे, ये जूठी पत्तलें चुनकर जमा होते हुए बच्चे, और सजीले शीश महलों के लिए बदकार गाली हैं। सजीले शीश महलों के लिए बदकार गाली हैं, फटा अखबार ले फुटपाथ पर सोते हुए बच्चे। सजीले शीश महलों के लिए बदकार गाली हैं, फटा अखबार ले फुटपाथ पर सोते हुए बच्चे। हमारे मुल्क में मासूमियत खोते हुए बच्चे, लड़कपन में बुज़ुर्गों की तरह होते हुए बच्चे। एक गज़ल के चंद शेर और समाप्त फरमाएँ।
मतलब कुछ इस तरह से कि अकारत तो बड़े बूढ़ों की ये बानी नहीं जाती। अकारत तो बड़े बूढ़ों की ये बानी नहीं जाती और दुआएँ दिल से निकली हों तो बेमानी नहीं जाती। अकारत तो बड़े बूढ़ों की ये बानी नहीं जाती और दुआएँ दिल से निकली हों तो बेमानी नहीं जाती कि हज़ारों बार परवानों को समझाया है शम्मा ने। हज़ारों बार परवानों को समझाया है शम्मा ने, मगर कुछ बात है कि फितरत फ़ानी नहीं जाती, मगर कुछ बात है कि फितरत फ़ानी नहीं जाती। हज़ारों बार हज़ारों बार परवानों को समझाया है शम्मा ने, मगर कुछ बात है कि फितरत फ़ानी नहीं जाती। और कमी क्या थी तेरे दर पे अगर जो हाथ फैलाते? कमी क्या थी तेरे दर पे अगर जो हाथ फैलाते? फ़कीरी में भी लेकिन शान सुल्तानी नहीं जाती। फ़कीरी में भी लेकिन शान सुल्तानी नहीं जाती। और हज़ारों बार की है, फिर भी तौबा टूट जाती है। हज़ारों बार की है समात फरमाए शेर कि हज़ारों बार की है, फिर भी तौबा टूट जाती है। हज़ारों बार की है, फिर भी तौबा टूट जाती है और नसीहत क्या करें नासिह की मानी नहीं जाती। और तुम्हारा एक नहीं तो क्या, तुम्हारा एक नहीं तो क्या हज़ारों आस्था थे पर, करें क्या खाक दर दर की मगर छानी नहीं जाती। तुम्हारा एक नहीं तो क्या हज़ारों आस्था थे पर, करें क्या खाक दर दर की मगर छानी नहीं जाती। अकारत तो बड़े बूढ़ों की ये बानी नहीं जाती, दुआएँ दिल से निकली हों तो बेमानी नहीं जाती। एक बड़ा कॉमन सा संबोधन है जो हम अक्सर इस्तेमाल करते हैं, बड़े मियाँ। बड़ी कहावतें, बड़े मुहावरे इस संबोधन को लेकर। बड़े मियाँ तो बड़े मियाँ, छोटे मियाँ सुबहान अल्लाह। इसी बड़े कॉमन से संबोधन को इस्तेमाल करते हुए एक मतला और चंद शेर समाप्त फरमाएँ। सबकी सुनकर भी अपनी पर अड़े हुए हैं बड़े मियाँ। सबकी सुनकर भी अपनी पर अड़े हुए हैं बड़े मियाँ और लोग शहर के कैसे चिकने गड़े हुए हैं बड़े मियाँ। साबिर हसन साहब समाप्त फरमाएँ। पहले यूँ खुदगर्ज नहीं था, कुछ अपनापा बाकी था। पहले यूँ खुदगर्ज नहीं था, कुछ अपनापा बाकी था। आखिर हम भी इसी शहर में बड़े हुए हैं बड़े मियाँ। आखिर हम भी इसी शहर में बड़े हुए हैं बड़े मियाँ। और ये मत सोचो, इस मरभुक्के गाँव में क्या तो रखा है। ये मत सोचो, इस मरभुक्के गाँव में क्या तो रखा है, जाने कितने बड़े खजाने गड़े हुए हैं बड़े मियाँ।
ये मत सोचो इस मरभूख के गाँव में क्या तो रखा है, जाने कितने बड़े खजाने गड़े हुए हैं बड़े मियाँ। और चाँद सितारों पर जा पहुँचे दुनिया के सब लोग मगर। चाँद सितारों पर जा पहुँचे दुनिया के सब लोग मगर, आप और हम तो उसी सतह पर खड़े हुए हैं बड़े मियाँ। आप और हम तो उसी सतह पर खड़े हुए हैं बड़े मियाँ। और कहने को तो बाजारों में आम हो गए आम मगर। कहने को तो बाजारों में आम हो गए आम मगर, ये तो सबके सब आंधी के जड़े हुए हैं बड़े मियाँ। ये तो सबके सब आंधी के जड़े हुए हैं बड़े मियाँ। और जब जब झोंपड़ियाँ सुलगी हैं, एक बड़ा अलग तरह का सवाल कि जब जब झोंपड़ियाँ सुलगी हैं, जब जब भी खलिहान जले, जब जब झोंपड़ियाँ सुलगी हैं, जब जब भी खलिहान जले, राजमहल पर पहरे क्यों कर कड़े हुए हैं बड़े मियाँ, राजमहल पर पहरे क्यों कर कड़े हुए हैं बड़े मियाँ। और भाई भाई की रंजिश में पंच कहाँ से आ टपके, भाई भाई की रंजिश में पंच कहाँ से आ टपके, हर कुनबे में अक्सर दो दो धड़े हुए हैं बड़े मियाँ, सबकी सुनकर भी अपनी पर अड़े हुए हैं बड़े मियाँ, और लोग शहर के कैसे चिकने गड़े हुए हैं बड़े मियाँ। एक <clears throat> अलग तरह की ज़मीन से एक गज़ल उठाने की कोशिश मतलब पेश खिदमत है। यकीनन ये गिले शिकवे अगर बाहम हुए होते, यकीनन ये गिले शिकवे अगर बाहम हुए होते, दिलों के फासले यारो कभी के कम हुए होते। यकीनन ये गिले शिकवे अगर बाहम हुए होते, दिलों के फासले यारो कभी के कम हुए होते। और कभी एक दूसरे को हमने पहचाना नहीं वरना, कभी एक दूसरे को हमने पहचाना नहीं वरना, न हम शिकवा बलब होते न तुम बरहम हुए होते। यकीनन ये गिले शिकवे अगर बाहम हुए होते। और कभी मिलकर के काश, कभी मिलकर के हमने काश खुशियाँ बांट ली होती, कभी मिलकर के हमने काश खुशियाँ बांट ली होती, कभी एक दूसरे के हम शरीक गम हुए होते। और ये माना मजहबी दंगे कुछ एक शैतान करते हैं, ये माना मजहबी दंगे कुछ एक शैतान करते हैं, अकेले क्या ये करते गर न पीछे हम हुए होते। ये माना मजहबी दंगे कुछ एक शैतान करते हैं, अकेले क्या ये करते गर न पीछे हम हुए होते। यकीनन ये गिले शिकवे अगर बाहम हुए होते। और सिसकती क्यों भला इंसानियत दुनिया में इस दर्जा, सिसकती क्यों भला इंसानियत दुनिया में इस दर्जा, न जो देरो हरम होते न ये परचम हुए होते, न जो देरो हरम होते न ये परचम हुए होते। और कहा था डार्विन ने सच ये नस्ल औलाद बंदर है, कहा था डार्विन ने सच ये नस्ल औलाद बंदर है, भला हैवान बन जाते जो तिफलादम हुए होते।
डार्विन पहला वैज्ञानिक था जिसने ये प्रतिपादित किया कि हमारे पूर्वज बंदर थे। लेकिन आज हम इंसान को जिस शक्ल में देख रहे हैं, उसकी फितरत जिस तरफ़ मुड़ रही है, उसे देखकर नहीं लगता कि ये बंदरों की भी औलाद है। क्योंकि बंदर चंचल होते हैं, नटखट होते हैं, मक्कार नहीं होते। बल्कि कभी कभी तो लगता है कि हमारी हेरिडिटी बंदरों की बजाय भेड़ियों की ज़्यादा नज़दीक है। वो शय तामीर ना होती, वो शय तामीर ना होती जो बांटे मुल्क मिल्लत को। वो शय तामीर ना होती जो बांटे मुल्क मिल्लत को, खुदाया तेरी जगह अगर कसम से हम हुए होते, यकीनन ये गिले शिकवे अगर बाहम हुए होते, दिलों के फासले यारो कभी के कम हुए होते। अगली गज़ल मतलब झुके सर खुद ब खुद वो सजदा गाहें और होती हैं। झुके सर खुद ब खुद वो सजदा गाहें और होती हैं, जो सीधे दिल से निकले वो दुआएँ और होती हैं। झुके सर खुद ब खुद वो सजदा गाहें और होती हैं, जो सीधे दिल से निकले वो दुआएँ और होती हैं। झुके सर खुद ब खुद वो सजदा गाहें और होती हैं, सीधे दिल से निकले वो दुआएँ और होती हैं। और जहाँ मैं यूँ तो कहने को हज़ारों रह गुजारे हैं, जहाँ मैं यूँ तो कहने को हज़ारों रह गुजारे हैं, मंजिल जाती है वो राहें और होती हैं। सरे मंजिल जो जाती है राहें और होती हैं, और जिगर को पार कर जाता है हर तीरे नज़र लेकिन। जिगर को पार कर जाता है हर तीरे नज़र लेकिन, उतर जाए जो जहन में निगाहें और होती हैं। उतर जाए जो जहन में निगाहें और होती हैं। और कदम तेरा न हिल जाए किसी की बददुआओं से। कदम तेरा न हिल जाए किसी की बददुआओं से, हिला दे अर्श का दामन वो आहें और होती हैं। हिला दे अर्श का दामन वो आहें और होती हैं। और लबो रुखसार के तेवर तो बदले हैं हवाओं ने। लबो रुखसार के तेवर तो बदले हैं हवाओं ने, बदल दे वक्त का रुख वो हवाएँ और होती हैं। बदल दे वक्त का रुख वो हवाएँ और होती हैं। और अभी तक तुमने कुचली हैं फ़कत कमज़ोर आवाज़ें। अभी तक तुमने कुचली हैं फ़कत कमज़ोर आवाज़ें। कयामत तक जो गूंजे वो सदाएँ और होती हैं। कयामत तक जो गूंजे वो सदाएँ और होती हैं। और कभी इस राख के मलबे से तुम खिलवाड़ मत करना। कभी इस राख के मलबे से तुम खिलवाड़ मत करना। छिपा रखती हैं शोले वो रिदाएँ और होती हैं। छिपा रखती हैं शोले वो रिदाएँ और होती हैं। झुके सर खुद ब खुद वो सजदागाहें और होती हैं। जो सीधे दिल से निकले वो दुआएँ और होती हैं।
सभी मित्रों का पुनः एक बार स्वागत इस लाइव काव्य पाठ में। मैंने लंबी बहर में भी लिखा, छोटी बहर में भी एक छोटी बहर की गज़ल पेश कर रहा हूँ। न छेड़ो सितम आफजाई की बातें, न छेड़ो सितम आफजाई की बातें, है सरगोशियों में रिहाई की बातें। न छेड़ो सितम आफजाई की बातें, है सरगोशियों में रिहाई की बातें, और निजाम चमन खामोशी चाहता है। निजाम चमन खामोशी चाहता है, न छेड़ो ये नगमा सराई की बातें। निजाम चमन खामोशी चाहता है, न छेड़ो ये नगमा सराई की बातें, और लुटा काफिला उनके दस्ते करम से। लुटा काफिला उनके दस्ते करम से, जो करते रहे रहनुमाई की बातें, और उन्हें आज अपनी से फुर्सत नहीं है। उन्हें आज अपनी से फुर्सत नहीं है, जो करते थे सारी खुदाई की बातें। उन्हें आज अपनी से फुर्सत नहीं है, जो करते थे सारी खुदाई की बातें। उन्हें आज अपनी से फुर्सत नहीं है, उन्हें आज अपनी से फुर्सत नहीं है, जो करते थे सारी खुदाई की बातें। और शरारों से जुल्मत में घबरा रहे हैं, शरारों से जुल्मत में घबरा रहे हैं, जो करते थे शोला नवाई की बातें। शरारों से जुल्मत में घबरा रहे हैं, जो करते थे शोला नवाई की बातें। और अजब फलसफा है तुम्हारे शहर का, अजब फलसफा है तुम्हारे शहर का, जमा दौर में पारसाई की बातें। अजब फलसफा है तुम्हारे शहर का, जमा दौर में पारसाई की बातें। कि बहुत कुछ है कहने को राजेश लेकिन, बहुत कुछ है कहने को राजेश लेकिन, मुनासिब नहीं खुद नुमाई की बातें। न छेड़ो सितम आप जाई की बातें, न सरगोशियों में रिहाई की बातें। जैसा मैंने पहले बताया, मेरा कुल प्रयास ये रहा है कि मैं हिंदी और उर्दू इन दोनों ज़बानों को जितना नज़दीक ला सकूँ। इसके लिए मैंने इंटेंशनली जानबूझ करके ऐसे ऐसे शब्दों का इस्तेमाल किया है जहाँ एक और खालिस उर्दू के लफ्ज़ इस्तेमाल हुए हैं, वहीं मैंने हिंदी के बिल्कुल जो कहना चाहूँगा कि प्रांजल हिंदी के शब्द भी मैंने इसमें शामिल किए हैं। इसी अंदाज की एक गज़ल समाप्त फरमाएँ। पी कर के सुधा कुछ लोगों को, पी कर के सुधा कुछ लोगों को यूँ जहर उगलते देखा है। पी कर के सुधा कुछ लोगों को यूँ जहर उगलते देखा है, लेकिन जो उगलते हैं अमृत उन्हें जहर निगलते देखा है। लेकिन जो उगलते हैं अमृत उन्हें जहर निगलते देखा है। और क्या नूर था सुबह सूरज का, सोचा था कभी क्या डूबेंगे। क्या नूर था सुबह सूरज का, सोचा था कभी क्या डूबेंगे। हर शाम उसी सूरज को मगर तारीख में ढलते देखा है। हर शाम उसी सूरज को मगर तारीख में ढलते देखा है। और अरमान फनागर दिल में हो, दुनिया की रुकावट क्या होगी। कहीं पढ़ा था कि परवाने कर चुके थे सरंजाम खुदकुशी, फानूस आड़े आ गया तकदीर देखिए।
मैंने एक शेर लिखने की कोशिश की इस ज़मीन से कि अरमान फना अगर दिल में हो, दुनिया की रुकावट क्या होगी? फानूस के रहते भी हमने परवानों को जलते देखा है। फानूस के रहते भी हमने परवानों को जलते देखा है। साबिर हसन साहब बहुत बहुत शुक्रिया जर्रा नवाजी का। आखिर में <clears throat> आखिर में किनारे आकर भी हासिल न तुम्हें कुछ होने का। आखिर में किनारे आकर भी हासिल न तुम्हें कुछ होने का, हमने तो सिसकते साहिल की मौजों को मचलते देखा है। हमने तो सिसकते साहिल की मौजों को मचलते देखा है और तुम सिर्फ़ जुबां पर हैरान हो। तुम सिर्फ़ जुबां पर हैरान हो, Rajesh मगर इन आँखों ने कपड़ों की तरह इंसानों को किरदार बदलते देखा है। तुम सिर्फ़ जुबां पर हैरान हो, Rajesh मगर इन आँखों ने कपड़ों की तरह इंसानों को किरदार बदलते देखा है। पीकर के सुधा कुछ लोगों को यूँ जहर उगलते देखा है, लेकिन जो उगलते हैं अमृत उन्हें जहर निगलते देखा है। एक और गज़ल, हम दर्द के मारों का अंदाज निराला है। हम दर्द के मारों का अंदाज निराला है और भटके हैं अगरचे खुद औरों को संभाला है। हम दर्द के मारों का अंदाज निराला है और भटके हैं अगरचे खुद औरों को संभाला है कि खालिक ने भी ये दुनिया क्या खूब बनाई है। खालिक ने भी ये दुनिया क्या खूब बनाई है, आधी में अंधेरा है, आधी में उजाला है। खालिक ने भी ये दुनिया क्या खूब बनाई है, आधी में अंधेरा है, आधी में उजाला है, और हम खाक नशीनों की हस्ती का यह आलम है। हम खाक नशीनों की हस्ती का यह आलम है, लम्हों की दिवाली है, सदियों का दिवाला है। लम्हों की दिवाली है, सदियों का दिवाला है, हम दर्द के मारों का अंदाज निराला है। और कर्फ्यू का कहर टूटा मालिक के मकानों पर। कर्फ्यू का कहर टूटा मालिक के मकानों पर, मस्जिद है मुसीबत में, सांसत में शिवाला है। मस्जिद है मुसीबत में, सांसत में शिवाला है। कर्फ्यू का कहर टूटा मालिक के मकानों पर। और बाज़ार के भावों संग छपती है गज़ल जिसमें। बाज़ार के भावों संग छपती है गज़ल जिसमें मौजूदा सदी ऐसा मोहूम रिसाला है। मौजूदा सदी ऐसा मोहूम रिसाला है और Rajesh के रास्ते पर बेखौफ चले आओ। Rajesh के रास्ते पे बेखौफ चले आओ, आगाज़ भी उम्दा है, अंजाम भी आला है। हम दर्द के मारों का अंदाज निराला है, भटके हैं अगरचे खुद औरों को संभाला है।
कश्मीर के हालात पर आज के लगभग बारह पंद्रह साल पहले एक गज़ल हुई। समात फरमाए चंद शेर। मतलब कुछ इस तरह से, लहरों की रुंझुन गायब है सहमे हुए शिकारों से। लहरों की रुंझुन, लहरों की रुंझुन गायब है सहमे हुए शिकारों से और रह रह कर धुआँ उठता है अब भी सब्ज चिनारों से। लहरों की रुंझुन गायब है सहमे हुए शिकारों से और रह रह कर धुआँ उठता है अब भी सब्ज चिनारों से। लहरों की रुंझुन गायब है सहमे हुए शिकारों से और रह रह कर धुआँ उठता है अब भी सब्ज चिनारों से कि रावी के तट पर लाशों की गंध हवा में तारी है। रावी के तट पर लाशों की गंध हवा में तारी है और लोहू के छींटे उठते हैं झेलम के पव्वारों से। लहरों की रुंझुन गायब है सहमे हुए शिकारों से। और बिन मौसम फिर बर्फ़ गिरी है। बिन मौसम फिर बर्फ़ गिरी है, शाखों पर सन्नाटा है। सर्द लहू कैसे टपकेगा कटे हुए कोसारों से। लहरों की रुंझुन गायब है सहमे हुए शिकारों से। और रह रह कर धुआँ उठता है अब भी सब्ज चिनारों से। और कोई क्या तो आस लगाए, कोई क्या तो आस लगाए, क्या कोई उम्मीद करे। गरियाते नेता निकले हैं संसद के गलियारों से, गरियाते नेता निकले हैं संसद के गलियारों से। और जब से मोमिन और बरहमन ने मालिक को बांट लिया, जब से मोमिन और बरहमन ने मालिक को बांट लिया, मंदिर मस्जिद अटे पड़े हैं मज़हब के हकदारों से। जब से मोमिन और बरहमन ने मालिक को बांट लिया, मंदिर मस्जिद अटे पड़े हैं मज़हब के हकदारों से। और मंदिर मस्जिद के मसलों से कब तक मुक्त करा दोगे? मंदिर मस्जिद के मसलों से कब तक मुक्त करा दोगे? कोई तो ये पूछे आखिर कौमी खिदमतगारों से। मंदिर मस्जिद के मसलों से तिहत्तर साल में भी तुम जो है वो तमाम चीज़ों को सेटल नहीं कर सके। मंदिर मस्जिद के मसलों से कब तक मुक्त करा दोगे? कोई तो ये पूछे आखिर कौमी खिदमतगारों से। लहरों की रुंझुन गायब है सहमे हुए शिकारों से, और रह रह कर धुआँ उठता है अब भी सब्ज चिनारों से। छोटी बहर की एक गज़ल के चंद शेर समाप्त फरमाएँ। असलियत में तो दो चार हैं, असलियत में तो दो चार हैं, वैसे यारों की भरमार है। असलियत में तो दो चार है, वैसे यारों की भरमार है। और मुखबिरी करके बच जाएँगे, मुखबिरी करके बच जाएँगे जो असल में गुनहगार हैं। मुखबिरी करके बच जाएँगे जो असल में गुनहगार हैं, और क्या किसी को सजा दे भला? क्या किसी को सजा दे भला? मुंसिफी खुद खतावार है। क्या किसी को सजा दे भला? मुंसिफी खुद खतावार है। और कौन किसका मुदावा करे? कौन किसका मुदावा करे? खुद चिकित्सक ही बीमार है। कौन किसका मुदावा करे? खुद चिकित्सक ही बीमार है। और आप किस किस को बहलाएँगे? आप किस किस को बहलाएँगे? हर बशर एक अखबार है। आप किस किस को बहलाएँगे? हर बशर एक अखबार है। और आंखते क्या हो घाटा नफा? आंखते क्या हो घाटा नफा? प्यार है या कि व्यापार है? आंखते क्या हो घाटा नफा? प्यार है या कि व्यापार है? तो सारे रिश्ते सियासी हुए। सारे रिश्ते सियासी हुए। ज़िंदगी से मुतल्लिक एक गज़ल। ज़िंदगी दरअसल क्या है, इसको व्याख्यायित करने की, इसको परिभाषित करने की एक कोशिश, एक प्रयास। कुछ के खातिर मददगार है ज़िंदगी। कुछ के खातिर मददगार है ज़िंदगी, पर अमूमन तो दुश्वार है ज़िंदगी। कुछ के खातिर मददगार है ज़िंदगी, पर अमूमन तो दुश्वार है ज़िंदगी। और मौत को यूँ ही मुजरिम समझते रहे। मौत को यूँ ही मुजरिम समझते रहे, जबकि असली खतावार है ज़िंदगी। मौत को यूँ ही मुजरिम समझते रहे, जबकि असली खतावार है ज़िंदगी। और हर खबर में निहा दर्द ही दर्द है। हर खबर में निहा दर्द ही दर्द है। ढाई आखर का अखबार है ज़िंदगी। हर खबर में निहा दर्द ही दर्द है। ढाई ढाई आखर का अखबार है ज़िंदगी। और चार दिन की नियामत बड़ी चीज़ है। <clears throat> उम्र दराज मांग कर लाए तो चार दिन, दो आरज़ू में कट गए, दो इंतज़ार में। और <clears throat> एक शेर इसी ज़मीन से कि चार दिन की नियामत बड़ी चीज़ है, चार दिन की नियामत बड़ी चीज़ है, यूँ समझ लो तो फिर पार है ज़िंदगी। और भक्त भी है स्वयं और भक्ता भक्त भी है स्वयं और भगवान भी, भक्त भी है स्वयं और भगवान भी, एक अद्भुत सा अवतार है ज़िंदगी, एक अद्भुत सा अवतार है ज़िंदगी। और वो पहेली जिसे कोई समझा नहीं, वो पहेली जिसे कोई समझा नहीं, धार भी है तो पतवार है ज़िंदगी। वो पहेली जिसे कोई समझा नहीं, धार भी है तो पतवार है ज़िंदगी। और आखिरी सांस तक जो न समझा गया, आखिरी सांस तक जो न समझा गया, वो कसेला सा किरदार है ज़िंदगी। आखिरी सांस तक जो न समझा गया, वो कसेला सा किरदार है ज़िंदगी। और कब कहाँ टूट जाए नहीं कुछ पता। बतौर ख़ास तवज्जो चाहूँगा, ये शेर समाप्त फरमाएँ। हमारे बेहतरीन रचनाकार भाई प्रहलाद जी कुमावत चंचल हमारे बीच में आ रहे हैं। बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन।
हाँ, कब कहाँ टूट जाए नहीं कुछ पता, कब कहाँ टूट जाए नहीं कुछ पता, एक अधूरा सा इकरार है ज़िंदगी। कब कहाँ टूट जाए नहीं कुछ पता, एक अधूरा सा इकरार है ज़िंदगी। और ताकते हैं भटकते जहाजी जिसे, ताकते हैं भटकते जहाजी जिसे, वो मुनव्वर सी मीनार है ज़िंदगी। कुछ के खातिर मददगार है ज़िंदगी, पर अमूमन तो दुश्वार है ज़िंदगी। मौत को यूँ ही मुजरिम समझते रहे, जबकि असली खतावार है ज़िंदगी, जबकि असली खतावार है ज़िंदगी। एक दो गज़ल्स के दो एक शेर और पेश खिदमत है। छोटी बहर से, जो तर्क ताल्लुक की हद जानते हैं, जो तर्क ताल्लुक की, जो तर्क ताल्लुक की हद जानते हैं, वही टूटने का दर्द जानते हैं। जो तर्क ताल्लुक की हद जानते हैं, वही टूटने का दर्द जानते हैं। और जो ईंटों से ऊंचाइयाँ आंकते हैं, जो ईंटों से ऊंचाइयाँ आंकते हैं, वो हरगिज़ किसी का न कद जानते हैं। जो ईंटों से ऊंचाइयाँ आंकते हैं, वो हरगिज़ किसी का न कद जानते हैं। और कोई सांस उन पे उधारी नहीं है, कोई सांस उन पे उधारी नहीं है, जो देना व लेना नगद जानते हैं। और मोहब्बत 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 मोहब्बत, हुनर बस यही एक अदद जानते हैं, जो तर्क ताल्लुक की हद जानते हैं, वही टूटने का दर्द जानते हैं। जर्रा नवाजी के लिए शुक्रिया भाई प्रहलाद जी कुमावत चंचल। छोटी बहर की ही एक और गज़ल, फिर किसी अगियार से यारी करें, फिर किसी अगियार से यारी करें, आईनों की भी तरफदारी करें। फिर किसी अगियार की यारी करें, फिर किसी अगियार से यारी करें, आईनों की भी तरफदारी करें। कि बढ़ रही मतलब परस्ती हर तरफ, बढ़ रही मतलब परस्ती हर तरफ, बढ़ रही मतलब परस्ती हर तरफ, फिर किसी जोगी को घरबारी करें। बढ़ रही मतलब परस्ती हर तरफ, फिर किसी जोगी को घरबारी करें। और सच को सच कहना नहीं कोई गुनाह, सच को सच कहना नहीं कोई गुनाह, ये मुनादी मुल्क में जारी करें। और सादगी से ही गुज़र हो जाए तो, सादगी से ही गुज़र हो जाए तो क्या ज़रूरी है अदाकारी करें। तो सादगी से ही गुज़र हो जाए तो क्या ज़रूरी है अदाकारी करें। और माफ़ियाँ उनके लिए हरगिज़ न हो, माफ़ियाँ उनके लिए हरगिज़ न हो। व्यवधान के लिए क्षमा चाहता हूँ बार बार।
एक और गज़ल के चंद शेर, मेरा ख्याल है वक्त हो रहा है, दो एक गज़लें और निवेदन करूँगा। न कद काठी से बनते हैं, न कद काठी से बनते हैं, न परिपाटी से बनते हैं। न कद काठी से बनते हैं, न परिपाटी से बनते हैं, ये माटी खोदते मजदूर किस माटी से बनते हैं? ये माटी खोदते मजदूर किस माटी से बनते हैं? और फिजा चंबल की दहशत को हवा देती रही हरदम। फिजा चंबल की दहशत को हवा देती रही हरदम। न जाने कितने गब्बर सिंह इसी घाटी से बनते हैं, न जाने कितने गब्बर सिंह इसी घाटी से बनते हैं। और ये जिसके हाथ आ जाए, समझ लो भैंस उसकी है। ये इसके, ये जिसके हाथ आ जाए, समझ लो भैंस उसकी है। कहावत और मालिक बस इसी लाठी से बनते हैं। और बतौर खास ये शेर मुलाहिज़ा फरमाएँ, ये कैसी डेमोक्रेसी है? ये कैसी डेमोक्रेसी है? यहाँ तो आज भी राजा पुरानी बाप बेटे वाली परिपाटी से बनते हैं। ये कैसी डेमोक्रेसी है? यहाँ तो आज भी राजा पुरानी बाप बेटे वाली परिपाटी से बनते हैं। और भले ही फाइबर युग ने तरक्की खूब कर ली हो, भले ही फाइबर युग ने तरक्की खूब कर ली हो, करोड़ों के बसेरे आज भी टाटी से बनते हैं, करोड़ों के बसेरे आज भी टाटी से बनते हैं, न कदकाठी से बनते हैं, न परिपाटी से बनते हैं। ये माटी खोदते मजदूर किस माटी से बनते हैं? ये माटी खोदते मजदूर किस माटी से बनते हैं? आखिर में एक गज़ल के चंद शेर समाप्त फरमाएँ। नानक की नेकियों को बुनाते रहे हैं हम, नानक की नेकियों को बुनाते रहे हैं हम, और गौतम का पुण्य बेचकर खाते रहे हैं हम। नानक की नेकियों को बुनाते रहे हैं हम, और गौतम का पुण्य बेचकर खाते रहे हैं हम, कि जारी है अब तलक भी अंधेरों की अर्चना, जारी है अब तलक भी अंधेरों की अर्चना, सदियों से ज्योति पर्व मनाते रहे हैं हम। जारी है अब तलक भी अंधेरों की अर्चना, सदियों से ज्योति पर्व मनाते रहे हैं हम। और दहशत के दरमियान गुजारी है ज़िंदगी, दहशत के दरमियान गुजारी है ज़िंदगी, डरते रहे हैं और डराते रहे हैं हम। दहशत के दरमियान गुजारी है ज़िंदगी, डरते रहे हैं और डराते रहे हैं हम, कि असलाह का सौदा हो या कोठों की दलाली, असलाह का सौदा हो या कोठों की दलाली, सच मानिए हराम की खाते रहे हैं हम, सच मानिए हराम की खाते रहे हैं हम। असलाह का सौदा हो या कोठों की दलाली, सच मानिए हराम की खाते रहे हैं हम। और अब तुम इसे जुनून कहो या कि बेबसी, अब तुम इसे जुनून कहो या कि बेबसी, ज्वालामुखी पर जश्न मनाते रहे हैं हम। अब तुम इसे जुनून कहो या कि बेबसी, ज्वालामुखी पर जश्न मनाते रहे हैं हम। और रिश्वत को एक रिवाज सा हमने बना दिया, रिश्वत को एक रिवाज सा हमने बना दिया, खाते रहे हैं और खिलाते रहे हैं हम। रिश्वत को एक रिवाज सा हमने बना दिया, खाते रहे हैं और खिलाते रहे हैं हम। और Rajesh किस जुबां से कहूँ ये सफ़ेद झूठ? Rajesh किस जुबां से कहूँ ये सफ़ेद झूठ कि इंसानियत के दीप जलाते रहे हैं हम। नानक की नेकियों को बुनाते रहे हैं हम और गौतम का पुण्य बेचकर खाते रहे हैं हम। जारी है अब तलक भी अंधेरों की अर्चना, सदियों से ज्योति पर्व मनाते रहे हैं हम। एक ताज़ा गज़ल के चंद अशार आखिर में। इसमें भी मैंने कोशिश ये की है कि हिंदी और उर्दू के ऐसे लफ्ज़ इसमें इस्तेमाल हों जो आम फहम हैं, जिनको आम आदमी बहुत आसानी से कैप्चर कर सके। एक सिंबॉलिक, एक बड़ा प्रतीक मैंने इस्तेमाल किया है, आईना। साहित्य को समाज का दर्पण कहा जाता है। ठीक वैसे ही हमारा जो मीडिया है, वो भी समाज का दर्पण है, समाज का आईना है। एक बड़े प्रतीक के रूप में मैंने इस्तेमाल किया है, आईने। समाप्त फरमाएँ। मतलब कि कभी थे साफ गोई के लिए विख्यात आईने, कभी थे साफ गोई के लिए विख्यात आईने, मगर अब दे रहे हैं गिरगिटों को मात आईने। कभी थे साफ गोई के लिए विख्यात आईने, मगर अब दे रहे हैं गिरगिटों को मात आईने। और अगर जो बच के रहना हो, सुरक्षित दूरियाँ रखो। अगर जो बच के रहना हो, सुरक्षित दूरियाँ रखो, किसी के भी सगे होते नहीं हजरात आईने। अगर जो बच के रहना है, सुरक्षित दूरियाँ रखो, किसी के भी सगे होते नहीं हजरात आईने। और हकीकत व्यक्त करने का हुनर जब से बुलाया है, हकीकत व्यक्त करने का हुनर जब से बुलाया है, तभी से हो रहे हैं देश में आयात आईने। हकीकत व्यक्त करने का हुनर जब से बुलाया है, तभी से हो रहे हैं देश में आयात आईने। और फकत शीशा समझ करके न हरगिज टाल देना तुम, फकत शीशा समझ करके न हरगिज टाल देना तुम, छिपा रखते हैं सीने में सरस जज्बात आईने, छिपा रखते हैं सीने में सरस जज्बात आईने। और कभी तो पत्थरों की बारिशें भी झेल जाते हैं। हमारे यहाँ राजस्थानी में एक रवायत है, पड़ुत्तरी दोहा। एक दोहे में प्रश्न, दूसरे दोहे में उसका उत्तर। हालाँकि उर्दू में इस तरह की कोई परंपरा मुझे कहीं नज़र नहीं आई, लेकिन मैंने एक नवाचार करने की कोशिश की है। ये पड़ुत्तरी शेर, पहले शेर में प्रश्न, दूसरे में उत्तर। समाप्त फरमाएँ।
कि कभी तो पत्थरों की बारिशें भी झेल जाते हैं और चटक जाते हैं जाने क्यों कभी बेबात आईने। कभी तो पत्थरों की बारिशें भी झेल जाते हैं और चटक जाते हैं जाने क्यों कभी बेबात आईने। और जवाब सुने कि हमारी ही तरह इनके बने हैं गात मिट्टी से। क्योंकि साइंस के लोग जानते हैं बखूबी कि आईना जिस रॉ मटेरियल से बनता है वो मूलतः मिट्टी है। कि हमारी ही तरह इनके बने हैं गात मिट्टी से, इसी से झेल पाते हैं नहीं आघात आईने। हमारी ही तरह इनके बने हैं गात मिट्टी से, इसी से झेल पाते हैं नहीं आघात आईने। और कवायद सीखने की कर रहे आहिस्ता आहिस्ता, कवायद सीखने की कर रहे आहिस्ता आहिस्ता, बुज़ुर्गों के हुनर से बेखबर नवजात आईने। कवायद सीखने की कर रहे आहिस्ता आहिस्ता, बुज़ुर्गों के हुनर से बेखबर नवजात आईने। कभी थे साफ गोई के लिए विख्यात आईने, मगर अब दे रहे हैं गिरगिटों को मात आईने, मगर अब दे रहे हैं गिरगिटों को मात आईने। चूँकि कुछ व्यवधान बीच में रहा, कुछ हम कार्यक्रम विलंब से शुरू कर पाए, लिहाजा आखिर में एक गज़ल के तीन चार शेर निवेदन करते हुए मैं इस कार्यक्रम को समाप्त करना चाहूँगा। <clears throat> मित्रों, बहुत परिस्थितियाँ ऐसी होती हैं जिन्हें हम स्वर नहीं दे पाते, जिन्हें हम ज़ुबान नहीं दे पाते, लेकिन फिर भी एक कोशिश की जा सकती है। बदलने को बहुत कुछ आज भी अक्सर बदलते हैं। मतला समाप्त फरमाएँ। बदलने को बहुत कुछ आज भी अक्सर बदलते हैं, न शीशे हम बदलते हैं, न वो पत्थर बदलते हैं। बदलने को बहुत कुछ आज भी अक्सर बदलते हैं, न शीशे हम बदलते हैं, न वो पत्थर बदलते हैं। और ज़मीं फिरती है बरसों और फलक बरसों बरसता है, ज़मीं फिरती है बरसों और फलक बरसों बरसता है, कसम से तब कहीं जाकर ये पस मंजर बदलते हैं, कसम से तब कहीं जाकर ये पस मंजर बदलते हैं। और <clears throat> हमें खौफे खुदा है, हमें खौफे खुदा है और तुम्हें जालिम जहाँ का डर। दो ही तरह के डर होते हैं दुनिया में, या तो दुनिया वालों का या ऊपर वाले का। हमें खौफे खुदा है और तुम्हें जालिम जहाँ का डर, चलो कुछ देर के खातिर हम अपने डर बदलते हैं। हमें खौफे खुदा है और तुम्हें जालिम जहाँ का डर, चलो कुछ देर के खातिर हम अपने डर बदलते हैं। बदलने को बहुत कुछ आज भी अक्सर बदलते हैं, न शीशे हम बदलते हैं न वो पत्थर बदलते हैं। और एक स्थिति, किराएदार भी हैं और सरकारी मुलाजिम भी।
किराएदार भी हैं और सरकारी मुलाजिम भी। कभी हम घर बदलते हैं, कभी दफ्तर बदलते हैं, कभी हम घर बदलते हैं, कभी दफ्तर बदलते हैं। और सुना है कि पुराने दौर के पगड़ी बदल भाई, सुना है कि पुराने दौर के पगड़ी बदल भाई, बदलते वक्त में अब सरहदों पे सर बदलते हैं। सुना है कि पुराने दौर के पगड़ी बदल भाई, बदलते वक्त में अब सरहदों पे सर बदलते हैं। ये पाखें बीनता बचपन। आखिर में एक शेर और <clears throat> ख़ासतौर पे तवज्जो चाहूँगा कि ये पाखें बीनता बचपन हमें महफूज रखना है। ये पाखें बीनता बचपन हमें महफूज रखना है। इन्हीं बच्चों के खातिर तो परिंदे पर बदलते हैं। ये पाखें बीनता बचपन हमें महफूज रखना है। इन्हीं बच्चों की खातिर तो परिंदे पर बदलते हैं। बदलने को बहुत कुछ आज भी अक्सर बदलते हैं। न शीशे हम बदलते हैं, न वो पत्थर बदलते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। आप तमाम हजरात ने जिस तवज्जो के साथ मुझे सुना और <clears throat> जर्रा नवाजी के लिए ख़ास तौर पे उन तमाम मित्रों का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मेरा हौसला बढ़ाया। फिर एक बार सभी को बहुत बहुत शुक्रिया। ख़ास तौर पे जो आयोजक संस्थान है Jansarokarmanchtonk, मैं बहुत बहुत धन्यवाद ज्ञापित करता हूँ इस बेहतरीन प्रस्तुति के लिए। उनका ये माध्यम सभी मित्रों के लिए बहुत साजगार रहे और बेहतरीन रचनाएँ इस माध्यम से लोगों तक पहुँचे। इस दुआ के साथ फिर एक बार जय हिंद, जय भारत।